आप उनकी तरफ नजर उठा करके देख ले, दाओ लाओ कुछ दो हमें, हमारे लोग भूखे मर रहे हैं, हमारे पास वैक्सीनेशन का पैसा नहीं है। तेरह रुपए के पेट्रोल को आप सौ रुपए बेचेंगे फिर भी आपके पास Vaccine का पैसा नहीं है। हर जगह आप कमीशन घूसखोरी करते हो, जमीन बेची तो, जमीन खरीदी तो, पेट्रोल बेचा तो, पेट्रोल खरीदा तो, ड्रग्स में अरबों खरबों रुपए आप हर साल कमाते हो, लूटमार करते हो। शराब में आप इतना जबरदस्त कमाते हो कि तीस रुपए की शराब की बोतल को आप तीन सौ रुपए में बेचते हो पब्लिक को। एक सौ अस्सी रुपए की आप एजुकेशन देते हो जिसके छह हजार रुपए लेते हो आप जनता से। वो पैसा जा कहां रहा है, किसकी जेबों में जा रहा है, उस पर कोई आप चर्चा करने को तैयार नहीं है। आपको फ्री का Vaccine चाहिए विदेशों से। शर्म आती है आपकी मानसिकता के ऊपर। आपने हिंदुस्तान को तबाह कर दिया। का Vaccine चाहिए आपको, फ्री में आपको कोई दे जाए फिर आप ठोक लोगे अपने पास। क्या बेशर्मी है। आप विदेशों में जाकर के हिंदुस्तान का नाम डुबोते हो कि नहीं साहब हम तो भिखारी हैं साहब, हमें तो हमारे पास पैसे ही नहीं है Vaccine के, हमारी तो साहब जनसंख्या ज्यादा है। आप लोगों में समझ तो है ही नहीं ना, क्योंकि आप तो गुंडागिर्दी वाली पार्टी है, चवन्नी छाप लोगों की पार्टी है आपकी। हिंदू मुसलमान दंगे करा लो, दंगे में तो आपकी एक्सपर्टाइज बहुत तगड़ी है। आपको पांच मिनट के नोटिस पे आप अमेरिका में दंगे करा सकते हो, इसमें आपकी जो है महारत हासिल है। पाकिस्तान में दो मिनट में आप बम विस्फोट करा सकते हो, दो मिनट के नोटिस पे। आप कराची में किसी भी इमारत को उड़वा सकते हो दो मिनट के नोटिस पे। दोस्तों नमस्कार, मैं Sanjay Garg जयपुर से। अभी हाल में जी सेवन की मीटिंग में यह मामला उठा था Vaccine पासपोर्ट का, जिसमें हमारे भारत सरकार के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने इसका पुरजोर विरोध किया था। मैं भी उसका विरोध करता हूं Vaccine पासपोर्ट का, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से विरोध किया था मैं उस पर एक बार आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। उन्होंने कहा था कि बहुत ही इमेच्योर डिसीजन है, यानी बड़ा जल्दबाजी में लिया गया ये मामला है, क्योंकि डेवलपिंग डेवलपिंग कंट्रीज में उतना स्पीडली वैक्सीनेशन नहीं हो पा रहा है और चूंकि पॉपुलेशन ज्यादा है इसलिए उसमें समय लगने वाला है, इसलिए इस मामले को मुलतवी किया जाए अभी फिलहाल के लिए। तो उनका ये जो कहना है कि बोला साहब ये जो जो जिस तरह की जल्दबाजी में ये इस तरह का शगुफा लाया गया है Vaccine पासपोर्ट का, वो डेवलपिंग कंट्रीज को जो है एक तरफ हाशिए पर ले जाकर पटकता है। तो आप मैं ये पूछना चाहता हूं कि क्या ये दूसरे डेवलप्ड नेशंस जो हैं उनकी ठेकेदारी है क्या कि आप डेवलप्ड डेवलप्ड नेशन नहीं है, आप डेवलपिंग में हैं, आपकी पॉपुलेशन ज्यादा है, आप वैक्सीनेशन नहीं कर पा रहे हैं? ये तो उन डेवलप्ड नेशंस की ठेकेदारी है क्या? पहली चीज, हर देश अपने देश को सुरक्षित रखना चाहता है। वो क्यों आपके जो है अनवैक्सीनेटेड लोगों को वहां पे ले जाकर के जो है अपना माहौल खराब करेगा, अपने लोगों की <clears throat> जिंदगी दांव पे लगाएगा? कौन चाहेगा ऐसा?
यह व्यावहारिकता नहीं है। लेकिन Vaccine पासपोर्ट का जो शगुफा इटसेल्फ जो है, जो खुद अपने आप में Vaccine पासपोर्ट का जो कंसेप्ट है, ये नागरिकों की, मतलब जो सिटीजन्स हैं, चाहे किसी भी देश के लोग हैं, चाहे वो अमेरिका का है, जापान का है, जर्मनी का है, भारत का है, पाकिस्तान का है या किसी भी देश का है, ये नागरिक की एक बर्थ राइट होता है, प्राकृतिक एक अधिकार होता है कि वो कहीं भी जा सकता है। पृथ्वी के किसी भी कोने पे जाने का उसका अधिकार ईश्वर ने सुरक्षित रखा है। यह अलग बात है, हर देश की अपनी बाउंड्री बनी हुई है और हर देश की अपने तौर तरीके होते हैं जिसके हिसाब से आदमी उस देश में जा सकता है। तो Vaccine, कई लोग तो Vaccine ही नहीं लगवाना चाहते, उनको आप जबरदस्ती Vaccine ठोक दोगे क्या? फिर Vaccine पासपोर्ट अपने आप में एक लोकतांत्रिक जो अधिकार है, एक आदमी का जो नैसर्गिक अधिकार है, उस पर उस पर जो है जो है चोट करता है। तो आप मेरा जो विरोध करना है वो विरोध सैद्धांतिक विरोध करिए। और नागरिक तो नागरिक होता है, इंसान तो इंसान होता है, वो अमेरिका का है या इंडिया का है, what does it matter, उससे क्या फर्क पड़ता है? आप ये कहते हैं कि नहीं साहब हम लोग कमजोर हैं, हम लोग डेवलपिंग कंट्रीज में, तो डेवलपिंग का तो तुम्हारा तमगा मोदी ने जब शासन संभाला था, जब सत्ता संभाली थी, तभी खत्म हो गया था। You are no longer developing countries. आप विकासशील देश तो तब होता है जब विकास करना होता है। आप तो गड्ढे में जा रहे हैं, आप तो अवनति कर रहे हैं, अपने देश को डुबो रहे हैं, तो आप विकासशील कहां से हो गए भाई? विकासशील का मतलब पता है क्या हर्षवर्धन जी को? विकासशील देश का मतलब है कि आप day by day day by day आप विकसित हो रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं। आपने सात साल में तो देश को खत्म कर दिया, आप विकासशील कहां से हो गए? और तमगा जो विकासशील देश का है वो तो कब का हटा दिया। आप अपने आप को फिर भी विकासशील कहते रहो, आप तो अपने आप को महान कहते रहो, दुनिया आपको मानती क्या है यह समझने वाली बात है। आपका विरोध जिस करने का जो तरीका है, आपने जिस तरह से जी सेवन में अपना पक्ष रखा है, वो आपकी जो पार्टी है और आपकी जो खुद की जो मानसिकता है, ऊंची मानसिकता है, घटिया मानसिकता है, चवन्नी छाप मानसिकता है, उसी मानसिकता को आपने वहां उधर उजागर किया है। आपने हिंदुस्तान का नाम वहां पे भी खराब करने का काम किया है। कोई भी समझदार आदमी, कोई भी समझदार व्यक्ति, आप अगर मैं वहां पे जी सेवन में होता तो मैं आपको यही कहता कि हमारी ठेका ठेकेदारी है क्या? आपको पालने पोसने की ठेकेदारी उन्होंने ले रखी है क्या? डेवलप्ड कंट्रीज ने ले रखी है क्या? क्या आपको फ्री में Vaccine दें, आपको खाने के लिए रोटी दें, आपको जो है अनाज भेजें फ्री में? आप कुछ करेंगे नहीं, आप देश को लूटते रहेंगे, आप देश को डुबाते रहेंगे। और ये विदेशी लोगों की जो है जिम्मेदारी है, क्योंकि वो विकास हो गया उनका, वो डेवलप्ड हो चुके हैं, उनके यहाँ ना खाने की कमी है ना किसी और चीज की कमी है, इसलिए वो आप अपना जो है परजीवी की तरह उनके ऊपर जो है नाचना चाहते हो।
अपनी मानसिकता को सुधारिए आप, दूसरे पे दूसरे के ऊपर परजीवी बनने का प्रयास मत कीजिए। आप यहां हिंदुस्तान की जनता पे परजीवी बने हुए हैं, वही बहुत है। यही दुनिया झेल रही है, पब्लिक झेल रही है आपको, यही बहुत बहुत ज्यादा है। आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान की आवाम जो है दूसरे डेवलप्ड नेशन पर परजीवी बन जाए। आप उनकी तरफ नजर उठा करके देख ले, दाओ लाओ कुछ दो हमें, हमारे लोग भूखे मर रहे हैं, हमारे पास वैक्सीनेशन का पैसा नहीं है। तेरह रुपए के पेट्रोल को आप सौ रुपए बेचेंगे, फिर भी आपके पास Vaccine का पैसा नहीं है। हर जगह आप कमीशन घूसखोरी करते हो, जमीन बेची तो, जमीन खरीदी तो, पेट्रोल बेचा तो, पेट्रोल खरीदा तो। ऐसी कोई कमोडिटी नहीं है जिसमें सरकार घुसे घुसपैठ नहीं करके बैठी हो। ड्रग्स में अरबों खरबों रुपए आप हर साल कमाते हो, लूटमार करते हो। शराब में आप इतना जबरदस्त कमाते हो कि तीस रुपए की शराब की बोतल को आप तीन सौ रुपए में बेचते हो पब्लिक को। यह पैसा जाता कहां है? छह रुपए की एजुकेशन को आप छह सौ रुपए में बेचते हो, हंड्रेड टाइम्स। एक सौ अस्सी रुपए की आप एजुकेशन देते हो जिसके छह हजार रुपए लेते हो आप जनता से। वो पैसा जा कहां रहा है, किसकी जेबों में जा रहा है, उस पर कोई आप चर्चा करने को तैयार नहीं है। आपको फ्री का Vaccine चाहिए विदेशों से। शर्म आती है आपकी मानसिकता के ऊपर। आपने हिंदुस्तान को तबाह कर दिया। आप इस तरह की घटिया बात कर रहे हैं वहां पर जाकर के ग्रुप सेवन में कि साहब हम तो हम तो भुखमंगे हैं, हमारे पास तो पैसे नहीं है, हम Vaccine कहां से लगाएंगे साहब, हमारी तो जनसंख्या इतनी है। तो तुम्हारी जनसंख्या इतनी है तो Vaccine लगाने वाले भी तो करोड़ों होने चाहिए, या खाली लगवाने ही लगवाने वाले रहेंगे? कहां है आपका सोशल जो नेटवर्क, कहां गया आपका? तीन घंटे में आपके प्यादे जो है पूरी सेना तैयार करने वाले थे, कहां गए वो लोग? उनको काम में लो। जिस देश में पचास हजार की आबादी है उनको अगर पचास दिन लगते हैं वैक्सीनेशन में, तो पचास करोड़ की आबादी वाले को भी पचास दिन लगने चाहिए वैक्सीनेशन में। इतनी तमीज आपको होनी चाहिए। ये साइंस का विद्यार्थी भी समझता है, मैथमेटिक्स का विद्यार्थी भी समझता है। जितनी बड़ी आबादी होगी वैक्सीनेशन भी उतनी तेजी से लगेगा, क्योंकि लगाने वालों की संख्या तो उसी अनुपात में होनी चाहिए ना। आपने डेढ़ साल तक Vaccine ही नहीं खरीदे, फिर आप कह रहे हो साहब कोई फ्री में दे देगा। आप तो हराम का Vaccine चाहिए आपको, फ्री में आपको कोई दे जाए फिर आप ठोक लोगे अपने पास। क्या बेशर्मी है। आप विदेशों में जाकर के हिंदुस्तान का नाम डुबोते हो कि नहीं साहब हम तो भिखारी हैं साहब, हमें तो हमारे पास पैसे ही नहीं है Vaccine के, हमारी तो साहब जनसंख्या जाता है, हम कैसे Vaccine लगाएंगे। उन्होंने ठेकेदारी ले रखी है आपको पालने की, बेशर्म कहीं के। आप सीधा बोलिए कि साहब लोकतांत्रिक अधिकार है, नागरिक मेरे देश का है या आपके देश का है। आपके देश का नागरिक भी कहीं जाने आने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए, इसी तरह से मेरे देश का नागरिक भी स्वतंत्र होना चाहिए। फिर भी आप अगर Vaccine पासपोर्ट लगाएंगे तो ठीक है, लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। आप कैसे भीख मांग रहे हो वहां जाकर के, ये दलील दे रहे हो आप वहां जाकर के, बेशर्मी की पराकाष्ठा है।
आप जो है इस तरह के मतलब कमतर, हिंदुस्तान को कमतर करने के रिमार्क्स दे रहे हो वहां जाकर के। आप आधिकारिक रूप से तरीके से बयान दीजिए कि हम लोकतांत्रिक देश हैं, हम लिबर, लिबर्टेरियन वाले देश हैं, हम लिबर्टी की पहले वकालत करते हैं। इस चीज को बोलिए आप। आप आदमी की लिबर्टी को कंट्रोल करने की आप प्रयास कर रहे हैं, नागरिकों की आजादी को खत्म करने का प्रयास होगा एक वैक्सीनेट Vaccine पासपोर्ट। क्यों नहीं बोला आपने ये बात? जो बोलने वाली बात थी वो क्यों नहीं बोली आपने? बेशर्म कहीं के। आप में इतनी समझ होती तो फिर दिक्कत ही क्या थी? आप लोगों में समझ तो है ही नहीं ना, क्योंकि आप तो गुंडागिर्दी वाली पार्टी है, चवन्नी छाप लोगों की पार्टी है आपकी। हिंदू मुसलमान दंगे करा लो, दंगे में तो आपकी एक्सपर्टाइज बहुत तगड़ी है, आपको पांच मिनट के नोटिस पे आप अमेरिका में दंगे करा सकते हो, इसमें आपकी जो है महारत हासिल है। पाकिस्तान में दो मिनट में आप बम विस्फोट करा सकते हो दो मिनट के नोटिस पे। आप कराची में किसी भी इमारत को उड़वा सकते हो दो मिनट के नोटिस पे। यह आपकी सोच है, इसमें आपका सिद्धहस्त है, इसमें आप दिमाग ही नहीं लगाते हो कि भाई वैक्सीनेशन करना है, Vaccine पासपोर्ट की आप विरोध कर रहे हो, किस किस आधार पर विरोध कर रहे हो? नहीं साहब हम भिखारी देश हैं, हमारे पास पैसे नहीं है, हम तो जो है बर्बाद देश हैं। तो बर्बाद बनाया तो आप लोगों ने है, सात साल में खत्म तो आप लोगों ने किया है। किसी ने यह नहीं बोला आपके मुंह पे कि तुम्हारी बर्बादी की जिम्मेदारी हमारी है क्या, हमारी ठेकेदारी है तुम्हें पालने की वहां पे, भिखमंगे कहीं के। हर हर आदमी, हर हर देश अपने आप को सुरक्षित रखना चाहता है। आप कौन होते हो उसमें जबरदस्ती घुसने वाले? आप सीखिए, अगर नहीं सीख सकते तो मेरे से सीखिए, मैं आपको क्लास देने को तैयार हूं। आप मोदी को बोलिए, आपके मंत्रालय को बोलिए, आपके अधिकारियों को बोलिए, मैं आपका जो है सेशन लेने के लिए तैयार हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको तमीज सिखाने के लिए तैयार हूं कि किस तरह से किससे क्या बात करनी चाहिए, किस तरह से सोचना चाहिए, किस तरह से देश बढ़ेगा आगे। यह चीज के लिए मैं पूरी जिंदगी समर्पित करने को तैयार हूं और फुल गारंटी देता हूं आपको कि हमारा हिंदुस्तान कहां होना चाहिए और कहां होगा। पूरा सेशन मैं लेने को तैयार हूं, आपको तमीज सिखाने को तैयार हूं, रहन सहन का तरीका सिखाने को तैयार हूं, बात करने का तरीका सिखाने को तैयार हूं। आप सीखने वाले तो बनो, लेकिन अपने आप को तो आप बहुत बुद्धिजीवी समझते हो, बहुत अकलमंद समझते हो, क्योंकि आप सत्ता में सत्ता तक पहुंच गए तो आपसे बड़ा अकलमंद कौन होगा भाई। लेकिन सत्ता में पहुंच पहुंचता है तो मूर्खों के दम पे पहुंचता है, विदेशों में बात करता है तो अकलमंदों के, बुद्धिजीवियों के भरोसे बात करता है। यह भी आपको बेसिक फर्क समझना पड़ेगा। नब्बे परसेंट की आबादी तो मूर्खों की है इस देश में। आप नब्बे परसेंट को पटाते हो, आप दस परसेंट को लात मारते हो, क्योंकि उनकी जरूरत नहीं है आपको। मेरे को बड़ा ग्लानि होती है कि आप जैसे लोग सत्ता में बैठे हुए हैं। एक जमाना था जब कैसे कैसे लोग विदेश मंत्रालय में थे, कैसे कैसे लोग सत्ता में थे, जो नाम से जो है वर्ल्ड में, जबकि हमारी आर्थिक स्थिति तब भी बहुत बढ़िया नहीं थी, फिर भी विश्व में हमारे लिए रेस्पेक्ट था। आपने वो रेस्पेक्ट को खत्म कर दिया है। पुनर्विचार करिए, ये जिंदगी बहुत छोटी सी है, इसको आप किसी भी तरह से काम में ले सकते हो। अच्छी बातें सोचिए, अच्छी बातें कीजिए।